उम्र के अंतिम पड़ाव में कुछ लोगों की माली हालत खराब हो जाती है। उनके पास कमाई का कोई जरिया नहीं होता। हालात तब और बदतर हो जाते हैं जब पति पत्नी घर में अकेले ही रहते हैं। परिवार में उनका ख्याल रखने वाला कोई नहीं होता। अगर होते भी हैं तो बोझ समझकर उनसे किनारा कर लेते हैं। ऐसे लोगों के लिए रिवर्स मॉर्गेज स्कीम उपयोगी विकल्प साबित हो सकता है। रिवर्स मॉर्गेज स्कीम बैंक और फाइनेंस कंपनियों के होम लोन से ठीक उलट काम करती है। जब हम बैंक से होम लोन लेते हैं तो प्रॉपर्टी खरीदने के लिए वो एक मुश्त राशि देता है। इसके एवज में वो प्रॉपर्टी के कागज अपने पास रख लेता है। इस लोन को चुकाने के लिए हम हर महीने किस्त के रूप में भुगतान करते हैं। दूसरी ओर रिवर्स मॉर्गेज स्कीम में बैंक घर को गिरवी रखकर एक मुश्त या हर माह एक निश्चित राशि मुहैया कराते हैं। साथ ही आवेदक को उसी घर में रहने की मंजूरी भी रहती है। इस तरह बुढ़ापे में आपको अपना घर हर महीने निश्चित कमाई करा सकता है। ऐसे में आपको पैसों के लिए किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। बैंक से मिलने वाली ये रकम टैक्स फ्री होती है। रिवर्स मॉर्गेज योजना का लाभ सिर्फ भारतीय नागरिकों को ही मिलता है। अगर आप अकेले हैं तो आपकी न्यूनतम आयु साठ साल होनी चाहिए। अगर संयुक्त रूप से कर्ज ले रहे हैं तो जीवन साथी की न्यूनतम आयु अट्ठावन साल होनी चाहिए। आमतौर पर यह कर्ज बीस साल तक के लिए मिलता है, जो घर के मूल्य का पचहत्तर से नब्बे फीसद तक हो सकता है। आमतौर पर रिवर्स मॉर्गेज लोन आधार दर से ढाई से तीन फीसद तक महंगा होता है। ये लोन तभी मिलेगा जब घर बेहतर स्थिति में हो और आवेदक का उस पर पूरा मालिकाना हक हो। कमर्शियल प्रॉपर्टी पर यह लोन नहीं मिलेगा। दरअसल भारत में अधिकांश लोगों के पास रिटायरमेंट के बाद नियमित आय का साधन नहीं होता। जिन लोगों को रिटायरमेंट के बाद पेंशन मिलती है उन्हें तो वित्तीय सुरक्षा मिल जाती है, लेकिन कई बार स्वास्थ्य संबंधी कुछ आपात ज़रूरतों के लिए वो भी नाकाफी साबित होती है। निवेश सलाहकार जितेंद्र सोलंकी कहते हैं कि कुछ माता पिता अपने बच्चों पर बोझ बनने से बचना चाहते हैं। कई मामलों में बच्चे भी अपने बुजुर्गों की अनदेखी करते हैं, उन्हें बोझ समझने लगते हैं। ऐसे बुजुर्गों के लिए रिवर्स मॉर्गेज स्कीम अच्छा विकल्प है। अब तो बैंक इस योजना के तहत एन्युटी खरीद कर भी दे रहे हैं, जिस पर जीवन भर पेंशन मिलती रहेगी। साथ ही वे इस घर का इस्तेमाल रहने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आप रिवर्स मॉर्गेज लोन लेना चाहते हैं तो आपको इस बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए कि ये किस तरह से काम करता है, इसका नफ़ा नुकसान क्या है। अगर आय का कोई जरिया नहीं है और घर में अकेले रहते हैं तो रिवर्स मॉर्गेज स्कीम अच्छा विकल्प साबित हो सकती है।
अब बड़ा सवाल ये कि रिवर्स मॉर्गेज स्कीम से किसी वारिस पर क्या प्रभाव पड़ता है। आमतौर पर बच्चे अपने माता-पिता की वसीयत के अनुसार संपत्ति प्राप्त करते हैं। रिवर्स मॉर्गेज के साथ किसी बच्चे द्वारा तब तक संपत्ति को वसीयत के तौर पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है जब तक कि लोन और मॉर्गेज को क्लियर नहीं कर दिया जाता है। अगर कोई बच्चा कानूनी वारिस है तो उसे संपत्ति प्राप्त करने के लिए पहले लोन चुकाना होगा। अगर वारिस लोन का भुगतान नहीं करते हैं तो बैंक इस संपत्ति को बेचकर अपने कर्ज की वसूली कर सकता है।